जी नमस्कार सभी को। आज अपने अध्यापक ग्रेड थर्ड यानी पात्रता परीक्षा के रूप में रीट एग्जाम की हम बात करेंगे। क्या उसका सिलेबस अब तक रहा है, आगामी अब होने वाली 2024 भर्ती के अंदर क्या कुछ बदलाव हो सकता है, होगा तो कहाँ और कितना चांसेस हो सकता है कि कौन से विषय में या कौन से प्रश्नों के अंदर बदलाव के चांसेस है अपने पास में। उसके साथ साथ अपने पात्रता परीक्षा के बाद में टीचर ग्रेड थर्ड जो मुख्य परीक्षा रहेगी अपने पास में, उसके सिलेबस के बारे में भी बात करेंगे। पिछली भर्ती के रूप में क्या कुछ रहा था और अब आगे आने वाली भर्ती के रूप में हमें क्या कुछ पढ़ना है और किस प्रकार की रणनीति बनाना है, इन सब के बारे में बात करेंगे। पात्रता परीक्षा और टीचर ग्रेड मुख्य परीक्षा के सिलेबस को देखते हुए, पिछले पेपर पैटर्न को देखते हुए, गणित विषय के अंदर कितना बड़ा रोल रहता है इस दोनों ही पेपर के अंदर रीट एल वन और एल टू मैथ साइंस विद्यार्थियों के साथ में, और इसी पे अपने बातचीत करेंगे कि अब आगे की अपने को क्या रणनीति रखनी है और किस प्रकार से आप अपने गणित को शानदार तरीके से तैयार कर सकते हैं और कब से अपने को शुरुआत करना है और कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, ये सब बातें मैं अपने को आज के अपनी इस क्लास में करेंगे। ज़्यादा बड़ा समय लेंगे नहीं, थोड़े से समय में बहुत सारी बातें करेंगे। क्लास के साथ जुड़े रहिएगा। क्लास के बाद में कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आप की तैयारी में अगर किसी प्रकार का या आपको लगता है किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन आपकी तरफ से उठने वाला था जिसका मैं जवाब नहीं दे पाया, जरूर पूछेंगे अपने। चलिए बिना किसी देरी के करते हैं शुरुआत अपने। सबसे पहले बात करते हैं कि पात्रता परीक्षा जो कि रीट एल वन और एल टू मैथ साइंस विद्यार्थियों के लिए, जो कि पहले इससे पहले अप्रैल 2022 के अंदर नोटिफिकेशन आया था। उस नोटिफिकेशन के अंदर, उस विज्ञप्ति के अंदर अपने पास में, और जिसका एग्जाम जो है अपने पास में जो हुआ था जुलाई 2022 को। थोड़ा सा देखते हैं कि क्या कुछ उस सिलेबस में रहा था। इतना जरूर कहना चाहूंगा कि निश्चित रहिएगा आप, अब आने वाली इस पात्रता परीक्षा में भी सिलेबस में बदलाव होने का बहुत ही कम चांसेस हैं, लगभग यही सिलेबस बना रहेगा। आप इसी अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए आज के दिन में ही, और यदि पहले से कर रहे हैं तो बहुत सही ट्रैक पे हैं, सही दिशा में हैं आप। और यदि आपने अभी इस अदर जोन में कि सिलेबस में क्या होगा, कैसे होगा, कुछ बदलाव होगा कि नहीं होगा, ये क्लास आज के उन विद्यार्थियों के लिए जरूरी तो है, बहुत अच्छी भी रहेगी जिनका अभी रीट के अंदर या बीएड या बीएसटीसी चल रहा है और वो फाइनल ईयर या कर चुके हैं या फाइनल अपीयरिंग में है अपने पास में, तो उनका फर्स्ट चांस है और फर्स्ट चांस के लिए जरूरी है एक सही रणनीति बनाना। तो मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपकी रणनीति को अच्छे से तरीके से बनाएं यहाँ पर और पेपर तक आप सही दिशा में अपना काम करना शुरू करें। आइए सबसे पहले बात करते हैं बीएसटीसी धारी के लिए।
जो कि अपने रीट एल वन कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के विद्यार्थी को पढ़ाने के लिए एक अध्यापक ग्रेड की भर्ती अपने पास में। आपके सिलेबस को पांच भागों में बांटा गया है। रीट एल वन के विद्यार्थियों के पात्रता परीक्षा के पूरे डेढ़ सौ परसेंट, डेढ़ सौ अंकों का जो पेपर है उसको पांच भागों में डिवाइड किया गया है। पहले भाग में साइको यानी बाल विकास एवं शिक्षण विधियां, जिसके आपके तीस क्वेश्चन आएंगे तीस नंबरों का। साइको सब्जेक्ट बहुत शानदार करना होगा आपको, क्योंकि यहाँ अकेला ये तीस परसेंट ये नहीं कवर करेगा, बाकी सब्जेक्ट के शिक्षण विधियों के साथ जुड़ के भी इसका एक बड़ा रोल रहता है। अगर आप मनोविज्ञान पार्ट को शानदार कर लेते हैं तो फिर ये मान के चलिए कि आप अपने जो शिक्षण विधियां हैं उनको भी बहुत अच्छे शानदार तरीके से कर सकते हैं। सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट, इसमें विद्यार्थी बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं। उन विद्यार्थियों के लिए जरूर बोलना चाहूँगा जो अभी फर्स्ट बार अपना रीट का एग्जाम फेस करेंगे, फर्स्ट बार अपना फॉर्म भरेंगे और पहला क्वेश्चन उनके सामने ये आएगा जरूर कि लैंग्वेज, और ये पेपर के दौरान आपको चॉइस नहीं दी जाएगी, ये आपको फॉर्म भरते समय ही ध्यान रखना होगा। तो फर्स्ट टाइम आपने फॉर्म भर रहे हैं उनको जरूर ध्यान रखना है कि लैंग्वेज का क्या मैटर है, और आपको लैंग्वेज फॉर्म फिल करते समय ही आपको चॉइस आपकी उठानी पड़ेगी, जिसको बाद में आप बदल नहीं सकते यदि करेक्शन का ऑप्शन दोबारा ओपन नहीं होता है तो। देखिए लैंग्वेज फर्स्ट के अंदर ये तो कुछ ऑब्लिक करके दिए हैं आपने पास में, देखो हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती। लैंग्वेज नंबर सेकंड के अंदर यही लैंग्वेज है, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती। अब यहाँ पर बात आती है कि लैंग्वेज कौन सी लें अपने, तो इसमें एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा, लैंग्वेज वो लें जिसमें आप अधिकतम, क्योंकि प्रत्येक लैंग्वेज में से तीस क्वेश्चन आने वाले हैं तीस नंबरों का। आप अपने वो लैंग्वेज उठाएं जिसमें आप अच्छी कमांड रखते हैं, अच्छी पकड़ कर सकते हैं, भले ही वो लैंग्वेज आपके स्कूल लेवल में आपके पास थी या नहीं थी, इससे किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता। आप लैंग्वेज को वो उठाएं जो आप अच्छा जानते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हो सकता है कि आपके टेंथ क्लास के अंदर आपके पास में हिंदी इंग्लिश तो कंपलसरी थी, थर्ड लैंग्वेज आपने संस्कृत उठाई थी, लेकिन आज के समय में आपको पंजाबी बहुत अच्छे से पढ़ना आता है। पंजाबी एक छोटा सा विषय है आपके इस REET syllabus के अकॉर्डिंग देखें तो, जिसमें ज्यादातर विद्यार्थी एक मैक्सिमम स्कोर कर पाते हैं। तो आपके सामने चॉइस बन जाती है कि चलो एक हिंदी तो ठीक ठाक है, अंग्रेजी भी नहीं आती, संस्कृत भी अच्छा नहीं कर पाते, पंजाबी हम कर सकते हैं, तो आपके पास बिल्कुल ऑप्शन ये खुला है कि आप पंजाबी ले सकते हैं। मतलब यहाँ पर ये कहने का मतलब आप अपनी दो लैंग्वेज उठाएं, वो दोनों लैंग्वेज जिस पे आपकी कमांड है। यदि आपके पास में लैंग्वेज आपका एक सब्जेक्ट है तो उसको आप कोशिश करें कि सेकंड लैंग्वेज में लेके चलें अपने पास में, क्योंकि लिटरेचर पोर्शन से संबंधित सेकंड लैंग्वेज में आता है, ग्रामेटिकल पोर्शन जो होता है वो अपने फर्स्ट लैंग्वेज में दिया जाता है।
अगर आपका हिंदी लैंग्वेज है तो कोशिश करें कि आप सेकंड लैंग्वेज हिंदी लीजिए। अगर आपको लगता है कि इंग्लिश आपकी लैंग्वेज है सब्जेक्ट के तौर पर आप पढ़ रहे हैं आगे, तो उसको सेकंड लैंग्वेज में रखें। फर्स्ट लैंग्वेज जो है अपने पास में जो आपको अच्छा करना जानते हैं। लेकिन सामान्य समस्या कहाँ आती है कि जब आप किसी बड़े कोचिंग संस्थान से जुड़ते हैं तो एक बड़ी समस्या आपके सामने बनी रहेगी कि अगर आपने लैंग्वेज को अपने तरीके से ले लिया, मान लीजिए ऐसा हुआ कि आपने फर्स्ट लैंग्वेज में हिंदी को छोड़ते हुए किसी भी लैंग्वेज को उठा लिया और सेकंड में आपने हिंदी या जो भी ले रखा है, तो बड़े बड़े कोचिंग संस्थान में जब आप ऑफलाइन के माध्यम से या ऑनलाइन के माध्यम, ऑनलाइन के माध्यम से चलो फिर भी ऑप्शन उपलब्ध हो जाता है, लेकिन ऑफलाइन के माध्यम से जब आप तैयारी करते हैं, सामान्यतः कोचिंग संस्थान में पहली लैंग्वेज हिंदी ही पढ़ाई जाती है और हिंदी के साथ में ही क्लासेस शुरू की जाती है, क्योंकि किसी भी संस्थान के द्वारा इतने सारे फर्स्ट लैंग्वेज में एक साथ सब्जेक्ट शुरू करना संभव नहीं हो पाता। तो ये उन विद्यार्थियों के लिए जिनको लगता है कि हमें बाद में कोचिंग भी करना है फॉर्म भरने के बाद में या अभी से जुड़ना है, तो इस बात का जरूर ध्यान रखेंगे कि लैंग्वेज आपके पास में अगर कोचिंग संस्थान उपलब्ध करवाता है आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग, तो ध्यान जरूर रखें, ऐसा ना हो कि आपके लैंग्वेज सेकंड आपने हिंदी भरी है और आप फर्स्ट लैंग्वेज में हिंदी की क्लास लगा रहे हैं, तो उससे फायदा नहीं, नुकसान होने वाला है, क्योंकि आप सिलेबस से हट के पढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि लैंग्वेज फर्स्ट की हिंदी और लैंग्वेज सेकंड की हिंदी का सिलेबस में फर्क होगा अपने पास में। तो सामान्य कोचिंग संस्थान फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी करवाते हैं और सेकंड में आपको ऑप्शन मिल जाता है अंग्रेजी ले, संस्कृत ले या पंजाबी ले। लेकिन हमने देखा है कि ज्यादातर विद्यार्थी जो एक अच्छा स्कोर करना जान करते हैं या अब तक अभी तक किया है, हमारे अनुभव से हमने देखा है, हिंदी आपके पास में एक अच्छा सब्जेक्ट होता है, क्योंकि आप किसी भी राजस्थान गवर्नमेंट के अलग एग्जाम की तैयारी करें तब भी वहां पर अच्छा कर पाते हैं। और सेकंड लैंग्वेज आप अंग्रेजी, संस्कृत और अपने बात करें कि पंजाबी, सामान्य तीन बड़े रूप में लैंग्वेज ली जाती है। लेकिन गुजराती, सिंधी, उर्दू लेते हैं वो तो बहुत अच्छा शानदार काम करते हैं, लेकिन उसकी समझ होना जरूरी है अपने को। लेकिन अगर गुजराती, सिंधी और उर्दू की समझ नहीं है तो हमारे पास चार ऑप्शन बचे, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत या पंजाबी। लेकिन ये चारों लैंग्वेज में अगर हम कहें तो पंजाबी का जो लेवल है या पंजाबी के जो प्रश्नों का स्तर है वो आपके लिए कहीं एक आसान लेवल बना रहता है और आप एक अधिकतम स्कोर कर सकते हैं। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपने कौन सी मुश्किल लैंग्वेज को लेकर क्वेश्चन किए, पेपर अटेम्प्ट किया है या आसान लैंग्वेज को लेकर पेपर अटेम्प्ट किया है, फर्क इस बात से कर, पड़ता है कि आपने अधिकतम स्कोर किया कि नहीं किया। तो मैं तो मेरी तरफ से ये राय देना चाहूंगा कि कोशिश करें, क्योंकि हिंदी लैंग्वेज फर्स्ट जो सभी जगह गाइडेंस के रूप में भी आपको उपलब्ध हो जाएगी। अगर आपका सेकंड सब्जेक्ट आपका इंग्लिश ही है तो फिर सेकंड इंग्लिश लीजिए। अगर आपका सेकंड सब्जेक्ट आप सेकंड ग्रेड के लिए तैयारी करें या आपका संस्कृत सब्जेक्ट है संस्कृत लीजिए। हिंदी है तो हिंदी तो आप फर्स्ट में ले चुके, एक लैंग्वेज दोनों में नहीं ले सकते, इस बात का ध्यान रखेंगे। और दूसरी बात, दसवीं या उससे पहले पढ़ी किसी क्लास में आपके पास वो लैंग्वेज ही थी या नहीं, उससे भी इस बात से फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये भी ध्यान रखेंगे।
फिर उसके बाद में आता है फोर्थ, जो कि अपने पास में गणित सभी विद्यार्थियों के लिए बन के आएगा। तीस परसेंट रहेंगे, तीस नंबरों का काम रहेगा। गणित तो अपने को पढ़ना ही पढ़ना है और शानदार तरीके से करना है। गणित के अंदर अपने दो भागों में अपने सिलेबस को डिवाइड कर सकते हैं। बीस परसेंट आते हैं न्यूमेरिकल और दस परसेंट आते हैं शिक्षण विधियों के। तो हम तीस के तीस प्रश्नों को तैयार करेंगे अपने यहाँ से। किसी भी प्रकार के मार्केट के अलग गाइड की आवश्यकता नहीं, किसी भी प्रकार के अलग अतिरिक्त आपको किसी हेल्पिंग मैटर की आवश्यकता नहीं है। सारा कुछ मैं आपको अच्छे से प्रोवाइड करवाऊंगा। उसके बाद में पांचवा भाग आता है पर्यावरण अध्ययन आपके लिए, जो भी तीस प्रश्नों को लेके आते हैं और आपके तीस अंक यानी आपके पूरे सिलेबस को पांच भागों में डिवाइड किया गया। प्रत्येक भाग से तीस प्रश्न लिए जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहता है। कुल मिलाकर डेढ़ सौ प्रश्नों का आपके पास पेपर होता है पात्रता परीक्षा रीट लेवल फर्स्ट जो बीएसटीसी धारी के। उसके बाद में सेकंड आ जाते हैं अपने पास बीएड विद्यार्थियों के लिए। आपके सिलेबस को चार भागों में डिवाइड किया गया है। पहला कॉमन है एल वन के लिए भी और एल टू के लिए भी, साइको का पोर्शन अपने पास में, बाल विकास एवं शिक्षण विधियों के पास में। सेकंड वही बात है कि आपको फर्स्ट लैंग्वेज एक अपनी उठानी है, जो अच्छा लगता है उसे उठा सकते हैं। थर्ड लैंग्वेज आपको जो अच्छा लगता है वो उठा सकते हैं अपने पास में। और क्योंकि मैं बात मैथ साइंस के विद्यार्थियों के लिए कर रहा हूँ, तो अब आपका जो चौथा पार्ट है, जिनके पास में मैथ साइंस है अपने पास में, वो अपने गणित और विज्ञान दोनों विषय आपको पढ़ने पड़ेंगे और प्लस उनकी शिक्षण विधियां भी पढ़नी पड़ेगी। आपके यहाँ पर गणित के भी तीस क्वेश्चन आएंगे और साइंस के भी तीस क्वेश्चन आएंगे, जिनमें से बीस क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल होंगे और दस परसेंट शिक्षण विधियों के रहेंगे। यही दस परसेंट गणित में और यही दस परसेंट विज्ञान में, यानी आपके ऊपर नब्बे क्वेश्चन हो चुके हैं, तीस तीस लैंग्वेज के, तीस परसेंट साइको के, पीछे बचे साठ परसेंट, साठ परसेंट आपके गणित और साइंस दोनों को मिला के, जिसमें से तीस गणित के और तीस विज्ञान के आएंगे अपने पास में। और मैं ये जरूर कहना चाहूंगा, जिनके पास विज्ञान यानी देखो जिनके पास गणित विषय है वो गणित में अच्छे से स्कोर कर जाता है, उनको दिक्कत नहीं आती। समस्या कहाँ आती है विज्ञान विद्यार्थियों के लिए, जिनको गणित के तीस परसेंट बचाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मैं इतना विश्वास दिलाता हूं कि आपके रीट के अंदर तीस में से तीस प्रश्नों का स्कोर करने के बायो विद्यार्थी के भी बहुत सारे उदाहरण हमारे पास में हैं और आप भी कर पाएंगे, भले ही आपका सब्जेक्ट बायो भी क्यों ना हो, है ना। तो आप अपना साइंस सब्जेक्ट तो संभाल ही लेंगे, प्लस आपको मेहनत तीस प्रश्नों पे गणित के लिए करना है, गणित के सेफ रहेंगे प्रश्न, तीस में से तीस कहीं नहीं जाने वाले। तो इस प्रकार से आपका ये परीक्षा पैटर्न जो पात्रता परीक्षा पे रहा है, अब तक ऐसा रहा है दो हज़ार ग्यारह से आर TET के नाम से लेते हुए अब तक दो हज़ार बाईस तेईस, तेईस बाईस तक, सॉरी, तो अब तक तो बदलाव हुआ नहीं कभी। तो क्या हमें लगता है कि अब आगे आने वाली पात्रता परीक्षा में बदलाव होगा? तो मैं बिल्कुल ये कहना चाहता हूं कि नील चांसेस हैं, बिल्कुल किसी प्रकार का ऐसा नहीं लग रहा कि किसी इसमें कोई बदलाव किया जाएगा। पात्रता परीक्षा यही रहेगा पैटर्न, इसी प्रकार का सिलेबस, और आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर थोड़ा बहुत कुछ जीके का पोर्शन जोड़ा जाता है या कुछ थोड़ा बहुत बदलाव किया भी जाता है तो आपने वही पढ़ा है जो वास्तव में आपके सिलेबस में आने वाला है और आएगा ही आएगा।
तो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए। आपको कहाँ से लैंग्वेज फर्स्ट पढ़नी है, कहाँ से सेकंड पढ़नी है, साइको कैसे पढ़नी है, मैथ कैसे पढ़ना है, मैथ कैसे पढ़ना है ये मैं बताता रहूंगा। बाकी आप अपनी समझ के साथ आप अपने देखिएगा किस सब्जेक्ट को कहाँ से तैयार करेंगे। आइए अब अपने देख लेते हैं कि एल वन और एल टू में गणित में कितना बड़ा पोर्शन है, क्या सिलेबस है। तो पात्रता परीक्षा में तीस प्रश्न आएंगे, तीस ही अंकों का काम रहेगा अपने पास में। इसमें क्या पढ़ना है देखिए, सबसे पहले अपने को एक करोड़ तक की, यानी ये आप, क्योंकि आप जो अध्यापक बनने जा रहे हैं एल वन विद्यार्थी, कक्षा एक से लेकर पांच तक के अध्यापक बनेंगे अपने, और एक से लेकर पांच तक के अध्यापक बनेंगे तो आपके सामने चुनौतियां गणित की जिस प्रकार से आने वाली है वही आपका सिलेबस रख दिया गया है। छोटे बच्चों को आपको गिनती सिखानी है, आपको इकाइयां बदलनी सिखानी है, आपको आंकड़े बताने हैं, आपको संख्याएं पढ़ना बतानी है। इस प्रकार के जो प्राथमिक स्तर के जो गणित होती है वास्तव में आपके सिलेबस में वही है और उसी को ही पढ़ना है, ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। ये संख्याओं पे आधारित अपने को जैसे स्थानीय मान बताना, जातीय मान बताना, तुलना करना, मतलब ग्रेटर देन स्मॉलर देन, ये जो चीजें, बड़ा कौन छोटा कौन, इस प्रकार से गणितीय मूल संक्रिया चारित होती है, जोड़ घटाओ गुणा भाग। अब आप ऐसा थोड़ी ना कहते हो जी कि गणित तो ठीक है, मेरे को जोड़ घटाव नहीं आता, तो फिर गणित में आता क्या जी, है ना? तो आपकी गणितीय संक्रिया चार मतलब आपके सरलीकरण से संबंधित छोटे छोटे कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन आपके सामने एक दो पूछ लिया जाता है। भारतीय मुद्रा, मुद्रा का मतलब है यहाँ पर इकाइयां यूनिट कन्वर्ट करना। रुपए को पैसे में आपको कह दिया गया कि 25 पैसे के मेरे पास में आठ सिक्के हैं, 50 पैसे के बारह सिक्के हैं, इनका मूल्य किसी दूसरे के बराबर में बताना है कि किसके बराबर में होगा, कितने सिक्के और कितने पे आ, आ, संख्या के रूप में। तो ये एक छोटा सा क्वेश्चन होता है जिसमें बीस पचास दस या यूं मान के चलिए कि एक रुपए के, दो रुपए के, पांच रुपए के सिक्कों की जो हमारी समझ है और रुपए में हमारी सबकी समझ बहुत अच्छी होती है, तो ये कोई अलग से पढ़ने वाला काम नहीं, छोटा सा पॉइंट है, खत्म हो जाता है आराम से एक दिन में। बिनों पे बना क्वेश्चन आपके सामने जरूर आता है। बिनों की तुलना करना, बिनों पे सरलीकरण का पार्ट आ जाता है, बिनों का आरोही क्रम अवरोही क्रम जमाना, या आपने बिनों को दशमलव से पूर्णांक में, पूर्णांक से दशमलव में, या यूं कहिए कि आवर्ती और अनावर्ती वाली भिन्नें आपके सामने रख दी जाती है जिनके बीच में आपसे कैलकुलेशन करवाई जाती है। मिश्रित भिन्न भी तो होती है अपने पास में, जैसे आप लिखते हो दो से तीन बटे पांच, ये मिश्रित भिन्न है अपने पास में। भिन्नों की तुलना करना ये मैं बोल चुका हूँ, भिन्नों के बीच में जोड़ घटाव करना, अभाज्य और संयुक्त संख्या नंबर सिस्टम का एक पार्ट है जिसको हम पढ़ेंगे। फिर अभाज्य गुणनखंड भी पढ़ेंगे, संख्या पत्ती के अंदर अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना सीख लेंगे, पावर वाली संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड या बड़ी संख्या का अभाज्य गुणन कैसे, लघुत्तम समापवर्त्य और महत्तम समापवर्त्य भी पढ़ना है। मतलब ये शुरुआती वो आसान से टॉपिक जो संख्या पत्ती भिन्न और एलसीएम और एचसीएफ आपके गणित के तीन टॉपिक हम पढ़ेंगे, संख्या पत्ती, एलसीएम, एचसीएफ और भिन्न, ये तीनों टॉपिक यहाँ से आपके पहले दो पॉइंट जो है वो कवर कर लेगा। तीसरा पॉइंट आपका अर्थमेटिक्स है, केवल चार टॉपिक पढ़ने हैं आपको, एक एक नियम पढ़ना है, औसत पढ़ना है, लाभ हानि पढ़ना है और सरल ब्याज पढ़ना है। ये आपके पास में अर्थमेटिक्स के केवल चार टॉपिक पात्रता परीक्षा में। आगे जब आप इसको मुख्य परीक्षा में लेके चलेंगे तो दो टॉपिक और जुड़ जाएंगे, बाकी और कोई गलत नहीं है, यही फिर से पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद में अपना फोर्थ पॉइंट आता है समतलीय आकृतियां। आपको ज्योमेट्री पढ़ना है, रेखा, बिंदु, कोण और त्रिभुज और वृत्त समतलीय आकृतियों की ज्यामिति पढ़नी है। क्षेत्रमिति भी अपने को पढ़ना होगा, क्योंकि यहाँ तक तो है अपने पास ज्यामिति है अपने पास में। ज्यामिति के बाद में अपने को क्या पढ़ना है कि लंबाई, भार, धारिता, समय, क्षेत्रफल और इनके मापन इकाइयाँ। तो मतलब ये है कि हमें ज्यामिति के साथ साथ टू डी आकृति को, टू डी जो है टॉपिक, उसको भी हमें तैयार करना है। परिमाप और क्षेत्रफल से आधारित अपने पास में वर्ग, आयत, त्रिभुज, चतुर्भुज, इसका भी अध्ययन करेंगे। ये अपने पास में आगे का पॉइंट है। उसके बाद में अगले जो ये चार पॉइंट जो थे वो न्यूमेरिकल थे, यानी आपके यहाँ से बीस प्रश्नों का काम हो चुका है। अब बचे अपने पास में दस क्वेश्चन, दस क्वेश्चन आएंगे आपके गणित की शिक्षण विधियों के माध्यम से। जल्द ही क्लास हम शिक्षण विधियों की शुरू कर देंगे। पीवाईक्यू मैं यूट्यूब पर करवाना शुरू करूंगा, बाकी थ्योरेटिकल पोर्शन अपने पेड कोर्स में शुरू कर देंगे। गणित की प्रकृति एवं तर्क शक्ति पाठ्यक्रम में गणित के महत्ता, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, आंकड़ों का प्रबंधन, ये टॉपिक के नाम होते हैं जो गणित की शिक्षण विधियां, जिनको अभी बीएड बीएसटी से चल रहे हैं। आप विधियां पढ़ते रहते हैं, आप साइको का पोर्शन बहुत पढ़ते हैं अपनी किताबों के अंदर, बस उन्हीं से ही अपने को इसको छोटे तरीके से ऑब्जेक्टिव रूप में पढ़ना शुरू करेंगे अच्छे तरीके से। प्रत्येक सब्जेक्ट की अलग अलग विषय वस्तु होती है, अलग अलग प्रकृति होती है, तो शिक्षण विधियों में भी थोड़ा सा बदलाव होता है। ऐसा नहीं कि आपने जो सामाजिक में पढ़ा वही शिक्षण विधियां सीधी सीधी गणित में अप्लाई कर दोगे, गणित वाली सीधे सीधे हिंदी में अप्लाई कर दोगे, ऐसा नहीं होगा। प्रत्येक विषय की प्रकृति अलग अलग है, तो शिक्षण विधियों में भी थोड़ा सा अलग से अपने को पढ़ना पड़ता है। औपचारिक एवं अनौपचारिक विधियों का मूल्यांकन करना है, शिक्षण की समस्याएं, त्रुटियां, विश्लेषण और अधिगम से संबंधित निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण के बारे में बात करते हैं। तो ये हमारा होता है एल वन का सिलेबस, जो कि कितने तीस प्रश्नों के साथ कक्षा एक से पांच तक के विद्यार्थियों को पढ़ाने वाले अध्यापकों के लिए ये अपना सिलेबस है। आइए इसी क्रम में हम बात कर लेते हैं एल टू के बारे में। एल टू क्योंकि आपका तीस क्वेश्चन भी आपके सामने लेके आएंगे, क्योंकि आप गणित के अध्यापक हैं और आपको कक्षा छह से आठ तक के अध्यापक के रूप में अपने विद्यार्थी मिलेंगे अपने को पढ़ाने के लिए, तो आपको थोड़ा सा गणित विषय अच्छा दिया गया है और आपको अच्छे से पढ़ाना है। इससे नहीं फर्क पड़ेगा कि आप बायो विद्यार्थी हैं या मैथ के विद्यार्थी हैं, आपको पढ़ाना गणित भी पढ़ सकता है, आपको साइंस भी पढ़ना पढ़, पढ़ाना पड़ सकता है, तो इसलिए दोनों सब्जेक्ट आपको तैयार करने होंगे। तो तीस क्वेश्चन गणित के, तो देखिए किस प्रकार से सबसे पहले अपने पास में घातांक टॉपिक, जो कि अपने पास में पावर वाली संख्याओं को उनके बीच में जोड़ घटाव गुणा भाग करते हैं, तो घातांक के कुछ नियमों के साथ अपने चैप्टर पढ़ेंगे। फिर एल्जेब्रा का पोर्शन है, एल्जेब्रा का मुख्य परीक्षा के अंदर थोड़ा सा वाइड हो गया है, यहाँ पर छोटा सा पॉइंट है, बीजीय व्यंजकों का जोड़ घटाव गुणा भाग करना है और कुछ सर्वसमीकरण जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाली सर्वसमीकरण उनका अध्ययन करेंगे। फिर हम गुणनखंड भी करेंगे, सरल बीजीय व्यंजकों के गुणनखंड प्राप्त करेंगे। समीकरण एक घातीय समीकरण दो चर वाली दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह, तो उन समीकरणों पे बने क्वेश्चन भी करेंगे। तो ये हमारा यहाँ से यहाँ तक बीजगणित वाला पोर्शन आ जाता है। फिर वर्गमूल और घनमूल और फिर घन और घनमूल अपने पास में आप इसे करेंगे अच्छे तरीके से। उसके बाद में आ जाते हैं सेकंड पॉइंट, अर्थमेटिक्स की बात करते हैं। अर्थमेटिक्स में अपने पास में देखिए सरल ब्याज पढ़ेंगे, चक्रवर्ती ब्याज पढ़ेंगे, लाभ हानि पढ़ेंगे, अनुपात और समानुपात पढ़ना है, ये समानुपात वाला ही आ गया। फिर प्रतिशत टॉपिक आ गया, प्रतिशत में जन्म दर मृत्यु दर पढ़ लेंगे, जनसंख्या वृद्धि ह्रास, ये भी अपने पास में प्रतिशत वाले टॉपिक में। तो मतलब यहाँ से प्रतिशत टॉपिक पढ़ना है, अनुपात वाला पढ़ना है, सरल ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज और लाभ हानि, ये अर्थमेटिक्स के टॉपिक पढ़ने हैं। उसके बाद में रेखाएं और कोण के बारे में जब बात की जा रही है तो इसका मतलब आपको पूरी की पूरी ज्यामिति हम पढ़ेंगे, समतलीय आकृतियां भी ज्यामिति में शामिल करेंगे अपने, क्योंकि आपको देखो साफ साफ दे रखा है त्रिभुज और त्रिभुजों की सर्वांग समता और समरूप चतुर्भुज भी दे रखा है, वर्त भी दे रखा है और बहुभुज भी दे रखा है। तो यहाँ तक ज्योमेट्री आपको पूरी करनी है। उसके बाद में आपको दे रखा है समतलीय आकृतियों का क्षेत्रफल और परिमाप, यानी अपने को टू डी तैयार करना है। टू डी के बाद में क्षेत्रफल और आयतन भी दे रखा है, तो इसका मतलब आपको टू डी भी पढ़ना है, थ्री डी पे भी पढ़ना है, क्षेत्रफल और परिमाप भी पढ़ना है, क्षेत्रफल और आयतन भी तैयार करना है और ज्योमेट्री आपको पूरी पढ़नी है अपने को। उसके बाद में आ जाते हैं स्टैटिक्स। स्टैटिक्स की बात करें तो आंकड़ों का संग्रहण एवं वर्गीकरण। सांख्यिकी के अंदर आपको केवल और केवल आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के रूप में संबंधित आपके पास में जितने चार्ट होते हैं उन चार्ट की जितनी भी प्रॉपर्टी बनती है उन चार्ट को पढ़ना है। ऐसा भी संभव हो सकता है कि एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन पाई चार्ट या सारणी पे बन के आपको दे दे, आंकड़े देते हुए किसी का मान पूछा जा सकता है। तो इतना सा काम रखा गया सांख्यिकी के अंदर। और उसके बाद में अपने को प्रायिकता प्रोबेबिलिटी टॉपिक भी अपने को तैयार करना होगा। ये अपने पास में मैथ का जो न्यूमेरिकल प्रश्नों का जो 20 प्रश्नों का काम आपके लिए मैथ साइंस वाले विद्यार्थियों का, पीछे बचा 10 परसेंट। दस परसेंट जो रहेंगे वो भी आपके किससे रहेंगे, मेथड से बने रहेंगे। मेथड के अंदर गणित की प्रकृति और तर्क शक्ति पढ़ना है, पाठ्यक्रम पढ़ना है, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण और शिक्षण की समस्याएं, ये अपने को टीचिंग मेथड के अंदर पढ़ना है गणित के शिक्षण विधियों के साथ में। तो ये आपका एल टू मैथ साइंस के विद्यार्थियों का तीस प्रश्नों का काम तीस अंकों के लिए। सिलेबस थोड़ा सा बड़ा है लेकिन अच्छे से कर सकते हैं अपने। अब आइए अपने इसी क्रम में चलते हैं कि मुख्य परीक्षा में क्या कुछ रहा। जैसे आप इस पाठ को तैयार करेंगे निश्चित रूप में ऐसा रहने वाला है आपकी बार कि पात्रता परीक्षा पास करने के बाद में मुख्य परीक्षा के लिए एक बहुत बड़ा समय आपको बार आपको नहीं दिया जा सकता। पूरा पूरा ऐसा सूचनाएं जो आ रही है वो छह से आठ महीने के अंदर आपकी पूरी रीट के एग्जाम प्री मेन सारा कुछ खत्म कर दिया जाएगा, तो ज़्यादा बड़ा समय नहीं मिलेगा अपने को, मैक्सिमम दो से तीन महीने का बीच का गैप मिलेगा और उसके अंदर सिलेबस को बहुत अच्छे से संभालना जरूरी है, क्योंकि कुछ ऐसे पार्ट है जो आपने पात्रता परीक्षा में पढ़े ही नहीं होंगे और वो आपको मुख्य परीक्षा के अंदर पढ़ना पड़ेगा। जिनमें से जैसे आपके देखो सिलेबस को छह भागों में डिवाइड किया है, छह भागों में क्रम से चलना शुरू करते हैं। ये हम बात करते हैं सबसे पहले एल वन के विद्यार्थियों के लिए।
सबसे पहला पॉइंट आएगा राजस्थान का भौगोलिक यानी ज्योग्राफी पढ़ना है, हिस्ट्री पढ़ना है, कल्चर पढ़ना है, राजस्थानी भाषा पढ़ना है और आपके पास में कुल कितने अंक होंगे, सौ अंक। आपको जानकारी में दे दूं, आपके पेपर में कुल 150 प्रश्न होंगे, लेकिन 150 प्रश्नों का जो अंक बाहर होगा वो कितने का होगा, 300 अंक का। पात्रता परीक्षा में एक प्रश्न एक ही नंबर का था, लेकिन मुख्य परीक्षा में एक प्रश्न दो नंबर का होता है। तो 100 अंकों का मतलब है कि आपके पास में यहाँ से कितने प्रश्न निकल के आएंगे, 50 प्रश्न निकल के आएंगे सबका। अच्छा, इनमें ये आंकड़ा सेट नहीं किया जा सकता कि किस में से कितने, ये कितने भी हो सकते हैं, किसी में कम ज्यादा जो भी होगा वो एक अलग बात है, लेकिन फिलहाल 50। लेकिन जब विज्ञप्ति जारी होती है तब इसको विस्तृत रूप में बता दिया जाता है टॉपिक वाइज, ऐसा नहीं कि इतना कह के लिखा होता है। मैंने सिर्फ सब्जेक्ट उठाए हैं, आपको टॉपिक वाइज और प्रश्नों की क्वांटिटी भी बता दी जाती है। उसके बाद में सेकंड पॉइंट, राजस्थान का सामान्य ज्ञान, शैक्षणिक परिदृश्य, निःशुल्क अनिवार्य है, बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम और सामाजिक विषय, इस पे बने आपके पास में 80 अंकों का मतलब आपसे क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, 40 क्वेश्चन आपके यहाँ से आएंगे। उसके बाद में आ जाते हैं विद्यालय विषय, जो आप स्कूल में पढ़ते हैं। सामान्य आप क्या पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, अंग्रेजी पढ़ते हैं, गणित पढ़ते हैं, विज्ञान पढ़ते हैं और सामाजिक अध्ययन पढ़ते हैं। इन 3 और 2 5, 5 सब्जेक्ट से कुल मिलाकर 50 अंक, यानी 50 अंक का मतलब है 25% अपने पास में, और 25% का मतलब है कि प्रत्येक भाग से 5-5 क्वेश्चन आएंगे, 5 हिंदी के, 5 अंग्रेजी के, 5 गणित के, 5 विज्ञान के और 5 सामाजिक अध्ययन के। तो आपके कुल मिलाकर 25% 50 अंकों की बात हो चुकी है। फिर आ जाते हैं शैक्षणिक रीति विज्ञान। शैक्षणिक रीति विज्ञान के अंदर हिंदी के अंदर अंग्रेजी, ये शैक्षणिक रीति विज्ञान क्या है, मतलब आपको टीचिंग मेथड, शिक्षण विधियां अपने पास में हिंदी की भी आएगी, वो जो विषय आपने ऊपर पढ़े उनके शिक्षण विधियां भी तो तैयार करना है, लेकिन शिक्षण विधियों के लिए 40 अंक, 40 अंक का मतलब 20% और 20% 5 भागों में डिवाइड करोगे मतलब प्रत्येक भाग से 4-4 प्रश्न आएंगे, 4 गणित के, 4 विज्ञान के, 4 सामाजिक के, 4 अंग्रेजी के, 4 हिंदी के, और इस प्रकार से। तो मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट के हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान और सामाजिक अध्ययन, प्रत्येक सब्जेक्ट से 9-9 प्रश्न आएंगे। 5 न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ जाते हैं या सब्जेक्ट से संबंधित और 4 आपके टीचिंग मेथड के साथ में। उसके बाद में आ जाता है शैक्षणिक मनोविज्ञान। 20 अंक की बात हो रही है तो इसका मतलब आपका मनोविज्ञान से संबंधित आपके पास प्रश्नों की संख्या कितनी आएगी, 10 आएंगे अपने पास में। और उसके बाद में सूचना तकनीकी, जिसमें 10 अंक, 10 अंक का मतलब है कि आपके पास में कितने क्वेश्चन आएंगे, 5 प्रश्न आएंगे। तो ये इस प्रकार से आपका सिलेबस बना रहता है। 150 प्रश्न, 300 नंबरों का काम है। गणित का रोल 9 प्रश्नों का, यानी टोटल मिलाकर 18 नंबरों का काम अपने को यहाँ से मिलता है। ये मुख्य परीक्षा टीचर ग्रेड एल वन, नया कुछ नहीं ज्यादा पढ़ना होता, जो आपने पात्रता परीक्षा में पढ़ा होता है उसी को ही अपडेट करना होता है, केवल कुछ पार्ट जो जोड़ दिया गया है उनको अपने को तैयार करना होगा। आइए इसी, और जो लास्ट जो परीक्षा रही थी अपने पास में वो अगस्त में जो 2022 में आई थी और मुख्य परीक्षा फरवरी 2023 में लास्ट हुआ था अपने पास में। आइए 2023 के बाद अब अपने नया एग्जाम आएगा। इसी क्रम में आते हैं कि मुख्य परीक्षा रीट एल वन के विद्यार्थी।
जो एल वन के विद्यार्थी है वो आपके पात्रता परीक्षा ग्रेड थर्ड के अंदर आपका क्या आएगा, पात्र सॉरी क्या मुख्य परीक्षा के अंदर गणित में क्या पढ़ना है वो देख लेते हैं। देखो पूर्ण संख्या, अभाज्य संख्या और ये आपने पहले पढ़ा है, जोड़ घटाव वो भी आपने पढ़ा है। आपके लिए नया क्या जुड़ेगा मैं बता देता हूँ। आपको मुख्य परीक्षा में एक प्रतिशत टॉपिक आपका जुड़ जाता है और उसके बाद में आपका चक्रवर्ती ब्याज टॉपिक आपका जुड़ जाता है और एक थ्री डी पोर्शन। पात्रता परीक्षा में आपने थ्री डी नहीं पढ़ा था, अब आपको थ्री डी पढ़ना पड़ेगा। तो डब्बे में बंद किए गए तीन टॉपिक आपके आपकी पात्रता परीक्षा से मुख्य परीक्षा में आ जाएंगे, अलग से जुड़ जाएंगे। तो अपनों ने कोर्स ऐसा रखा है कि आप चाहें तो पात्रता परीक्षा में जुड़े या आप चाहें तो पात्रता और मुख्य दोनों परीक्षाओं के लिए पूरा कॉमन जो एक बैच है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको तीन टॉपिक अलग से पढ़ना है, शिक्षण विधियां उसी प्रकार से आपको तैयार करना है। चार क्वेश्चन यहाँ से निकल के आएंगे और पांच क्वेश्चन आपके यहाँ से निकल के आएंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं कि 2023 फरवरी में जो हुआ था, सामान्य विद्यार्थियों ने प्रश्नों की क्वांटिटी कम देखते हुए गणित को इतनी प्राथमिकता नहीं दी, तो इसका बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। उसका कारण क्या था कि गणित के पांच प्रश्न इतने सामान्य पूछे गए थे कि अगर थोड़ा सा भी सिलेबस को सिर्फ देख लिया होता, टॉपिक समझ में भले ही ना आया हो, लेकिन अगर किसी माध्यम से अगर आपने एक बार पढ़ भी लिया होता तब भी आपका प्रश्न बचने वाले थे, और आपने बिन लापरवाही की वजह से आसान से होने वाले हाथ में आने वाले पांच प्रश्नों को छोड़ दिया, ये गलत बात है। इसलिए किसी भी सब्जेक्ट में प्रश्नों की क्वांटिटी, पेपर के अंदर प्रश्नों की क्वांटिटी कम हो या ज्यादा हो, किसी भी सब्जेक्ट को स्किप मत करें, जितना हो सकते एक बार पढ़ें जरूर उसको, और अगर समझ में आने वाला सब्जेक्ट है आपके तो उसको अच्छी मेहनत करें। आइए आ जाते हैं इसी प्रकार से REET L two math science के विद्यार्थियों के लिए कि उनके मुख्य परीक्षा में क्या रहेगा। पहला वही कॉमन, पहला और दूसरा दोनों में कॉमन पॉइंट है अपने पास में, लेकिन कहाँ फर्क पड़ता है क्वेश्चनों की क्वांटिटी में। राजस्थान का भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक ज्ञान और राजस्थानी भाषा एल वन के अंदर सौ अंकों का काम था, यहाँ पर अपने पास अस्सी अंकों का काम है, यानी आपके प्रश्न कितने आएंगे चालीस, क्योंकि इसमें भी तो वही है डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और तीन सौ नंबरों का काम है अपने पास में एल टू मैथ साइंस के। तो अस्सी अंक यानी आपके चालीस प्रश्न आएंगे जो कि जीके से संबंधित। उसके बाद में राजस्थान का सामान्य ज्ञान, शैक्षणिक परिदृश्य, निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम और सामाजिक विषय, इस पे आपके पास में पचास अंकों का काम, यानी आपके प्रश्न कितने आएंगे पच्चीस प्रश्न आपके यहाँ से निकल के आएंगे। उसके बाद में आ जाते हैं विद्यालय संबंधी विषय। अगर आपका हिंदी है, अगर आपका अंग्रेजी है या गणित या विज्ञान है, देखो गणित और विज्ञान, इनमें से अगर गणित विषय जिनका है आगे पढ़ाने का, वो विज्ञान भी पढ़, विज्ञान को भी तैयार करेंगे, और जिनका विज्ञान है वो गणित को भी पढ़ेंगे। बाकी अपने अपने सब्जेक्ट को तैयार करेंगे और अपने अपने सब्जेक्ट के प्रश्नों की संख्या एक सौ, अंक एक सौ बीस, यानी यहाँ से कितने प्रश्न आएंगे साठ प्रश्न आएंगे।
और मैथ साइंस वाले विद्यार्थियों के लिए क्या होगा कि 30 क्वेश्चन ही आपके गणित के होंगे और 30 क्वेश्चन ही आपके क्या होंगे, साइंस के होंगे। तो L2 विद्यार्थियों के लिए जो पात्रता परीक्षा में प्रश्नों की क्वांटिटी है वही मेन परीक्षा के अंदर क्वांटिटी है। सब्जेक्ट में या सिलेबस में ज्यादा बड़ा कोई फर्क नहीं है, वही आपका सिलेबस आपको दोबारा से अपग्रेड करना होगा। तो जो पात्रता में सीरियस तरीके से पढ़ लिया उसी के साथ आप मुख्य परीक्षा के लिए तैयार हो जाते हैं अपने पास में। अगर प्रश्नों का स्तर भी बढ़ता है तो थोड़ा सा उनके लिए आपको समय भी तो अतिरिक्त मिला है, आप उसको कवर कर सकते हैं। उसके बाद में रीति विज्ञान यानी शिक्षण विधियों की बात करें, हिंदी, अंग्रेजी, गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान बीस अंक, बीस अंक की बात करें तो यहाँ से कितने प्रश्न आ रहे हैं, दस प्रश्न अपने पास में। उसके बाद में आते हैं शैक्षणिक मनोविज्ञान की बात कर लेते हैं। मनोविज्ञान में बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब यहाँ से कितने प्रश्न आ रहे हैं, दस प्रश्न अपने पास में। और लास्ट में आ जाते हैं सूचना तकनीकी। सूचना तकनीकी में दस अंक का मतलब है आपसे बस कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, पांच प्रश्न आपके यहाँ से होंगे। ठीक है, बिल्कुल जी। तो ये अपने पास में REET L two math science विद्यार्थियों के लिए जो मुख्य परीक्षा है उसका पैटर्न इस प्रकार से है। इसमें भी पूरे पूरे चांसेस है कि बदलाव होने के चांसेस नहीं है। रीट विद्यार्थियों के लिए तो मैं बोलना चाहूंगा कि आपके सिलेबस में शायद ही किसी प्रकार का कोई बदलाव हो, तो ज़्यादा बड़ा इंतजार मत कीजिए, अभी से ही पढ़ना शुरू कर दीजिए। क्योंकि कुछ साथी ऐसे रहते हैं जिनका पहले ये विचार चलता रहता है कि एक बार भर्ती आ जाए, विज्ञप्ति आ जाए, फिर नया सिलेबस देख के फिर उसके अकॉर्डिंग किताबें परचेज करेंगे या पढ़ना शुरू करेंगे। तो मैं कहता हूँ ऐसा इतना देरी मत कीजिए। विज्ञप्ति आने और आपके एग्जाम होने के बीच में दो से ढाई महीने का समय होगा, उस समय के अंदर आप इतना पूरा सिलेबस तैयार नहीं कर पाएंगे। कब तो आप सिलेबस पढ़ेंगे, कब आप उनका रिवीजन करेंगे। इसलिए प्रयास अभी से शुरू कर दीजिए। 2024 के अंदर इसका विज्ञप्ति भी आ जानी है और रिजल्ट, सॉरी आपका जो मुख्य पात्रता परीक्षा वो भी अपनी हो जानी है और 2025 के शुरुआत में ही आपका मुख्य परीक्षा आपके सामने दिखाई देगी। ऐसा अनुमान है या ऐसे शायद चांसेस है कि इस प्रकार से हो पाए। देखो बाकी तो विज्ञप्ति आने पे पता चलेगा सबसे सही टाइमिंग क्या है, लेकिन इतना जरूर कहना चाहूंगा अगर आप बीएड या बीएसटीसी कर रहे हैं या कर चुके हैं तो फिर देरी मत कीजिए, अभी से शुरुआत करें। और अपने साथ अगर आप गणित को तैयार करना चाहते हैं तो बता देते हैं कैसे, लेकिन फिलहाल सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो ज़्यादा बड़ा काम नहीं। एक तो बीजगणित को थोड़ा सा बड़े रूप में आपके सामने रख दिया है। पात्र रीट एल वन के विद्यार्थी, एल टू के विद्यार्थियों के लिए पात्रता से मुख्य परीक्षा के बीच में थोड़ा सा सिलेबस में बदलाव किया गया। पहला पॉइंट यानी एक तो नंबर सिस्टम आपके सिलेबस में जोड़ दिया गया है, उसको हम पढ़ना होगा, नंबर सिस्टम और घातांक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। और दूसरा एल्जेब्रा पोर्शन को थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है। तीसरा अगर हम बात करें तो यहाँ से ज़्यादा कोई बदलाव नहीं, केवल और केवल यहाँ से देखिए एक चीज़ आ गया, केंद्रीय प्रवृत्ति का माप, माध्य माध्य का बहुलक आपके लिए ऐड कर दिया गया है। बाकी पूरा का पूरा वही सिलेबस है जो आपने प्री में पढ़ा वही मेन में पढ़ना है, नया और कुछ भी नहीं है, ना तो मैथ के न्यूमेरिकल प्रश्नों से ना आपके टीचिंग मेथड से। तो आपके रूप में जो जुड़ने वाले तीन टॉपिक थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। संख्या पद्धति टॉपिक आपको मेन एग्जाम में पढ़ना पड़ जाएगा, और दूसरा आप क्या कह रहे हो कि बहुपद वाला यानी बीजगणित वाले पोर्शन को थोड़ा सा बढ़ा दिया है अपने।
मुख्य परीक्षा के अंदर, और तीसरा स्टैटिक्स के अंदर केंद्रीय प्रवृत्ति का माप यानी माध्य माध्यिका बहुलक को जोड़ दिया है। बस इतना सा ही बदलाव है, बाकी पात्रता और मुख्य परीक्षा में ज्यादा बड़ा फर्क है नहीं है अपने पास में। अब आइए कि हम किस प्रकार की रणनीति के साथ काम करेंगे। तो मैं अभी आपका जो नया लाइव बैच है वो 16 अगस्त से शुरू कर रहा हूँ। इवनिंग टाइमिंग रहेगा, वो जल्दी मैं आपको बता दूंगा आ, क्या टाइमिंग रहेगा, आपको कैसे सूचना मिलेगी उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। Aimers Academy का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, उसके अंदर आपके रीट के चार कोर्स दिखाई देंगे। चार कोर्स कैसे दिखाई देंगे मैं बता देता हूँ। ये इस प्रकार से चार कोर्स हैं। या तो आप रीट एल वन के सिर्फ पात्रता परीक्षा को ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी कोर्स आप ज्वाइन करेंगे आपके इस सभी कोर्सेज की वैलिडिटी तब तक है जब तक कि आपका एग्जाम नहीं हो जाता। अगर आप सिर्फ एल वन के पात्रता परीक्षा में जुड़ते हैं, एल टू के पात्रता परीक्षा में जुड़ते हैं, तो ये कोर्सेज आपके लिए तब तक रहेगा जब तक कि पात्रता परीक्षा का एग्जाम ना हो जाए। जैसे एग्जाम हो जाता है आपके कोर्स की वैलिडिटी खत्म हो जाती है। दूसरी तरफ अपने पास में, अच्छा, हम पूरा मैथ का पोर्शन तीस के तीस प्रश्नों का काम करेंगे, यहाँ पर भी तीस प्रश्न, शिक्षण विधियां भी पढ़ेंगे और न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी। ये काम अपने मैथ साइंस के अंदर करेंगे, तीस के तीस प्रश्नों का काम करेंगे। और इसी प्रकार से अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं प्री और मेंस क्या, इसका मतलब आप टीचर ग्रेड थर्ड का एग्जाम जब तक नहीं होगा तब तक आप इस कोर्स में बने रहेंगे। हम पहले पात्रता परीक्षा का सिलेबस पूरा कर देंगे, फिर उसके बाद में जैसे ही पात्रता परीक्षा पूरी हुई, एग्जाम हुआ, हम मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाएंगे और आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं, कंटिन्यू उसी कोर्स में लगातार चलते रहना। आपकी चॉइस है, जैसा आपको अच्छा लगता है उस प्रकार से अपना कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अब आइए अपने कि क्या रहेगा कोर्स में, किस प्रकार के क्या फीचर्स है अपने पास में, क्यों ज्वाइन करना है उसका मैं थोड़ा सा कारण बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले अपने पास में बैच पूरा का लाइव होगा, पूरी तरीके से लाइव बैच है अपने पास में, और जो लाइव क्लासेस हो चुकी होगी वो आपके पास में किस फॉर्मेट में, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपके पास में टॉपिक वाइज उपलब्ध रहेगी। आप उसको बार बार देख सकते हैं, कितनी भी बार जब मन करे आप पेपर तक आप उनको बार बार देखेंगे। रिकॉर्डेड भी एक टॉपिक वाइज क्रम से आपके पास व्यवस्थाएं बने रहेगी। जैसे ही आपके पास में वो वीडियो रिकॉर्डेड रिकॉर्डेड फॉर्मेट में चला जाएगा, लाइव होने के बाद में रिकॉर्डेड फॉर्मेट में चला जाएगा। अच्छा, लाइव की क्लासेस का शेड्यूल आपको प्रतिदिन बताया जाएगा कि कितने बजे आपकी क्लास शुरू होने जा रही है, ताकि आप भी अपना एक शेड्यूल सेट करें लाइब्रेरी में या जहां पर भी पढ़ने का शेड्यूल बनाएं। उसके बाद में जो भी आपने पास में लाइव क्लास होगी उसका बोर्ड पैनल जो पीडीएफ होगा वो पीडीएफ आपको उपलब्ध करवा दिया जाएगा, ताकि आप उसे देखते हुए किसी प्रकार का अगर संक्षिप्त और छोटा नोट्स बनाना चाहते हैं तो आप उसे बना सकते हैं। फिर उसके बाद में अब बात आती है कि मैंने पढ़ा दिया, आपने एक बार देख लिया, सुन लिया, अब आपको, क्योंकि गणित एक ऐसा विषय है जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप अच्छे से नहीं कर पाएंगे। और अगर मार्केट की किसी किताब के साथ अगर आप प्रैक्टिस करेंगे और क्लासेस मेरी देख रहे हैं तो दोनों को एक दूसरे के साथ जोड़ नहीं पाएंगे, आप परेशान ज़्यादा रहेंगे। इसलिए आपकी सुविधा के लिए दो काम करूंगा। देखो, जब तक मार्केट में बुक उपलब्ध नहीं हो जाती तब भी, और अब की बार ऐसा रहेगा कि ये पीडीएफ आपके एग्जाम तक नहीं हटाई जाएगी। अगर अपने मार्केट में बुक भी आ जाती है तब भी ये पीडीएफ आपके पास उपलब्ध रहेगी। प्रतिदिन की पीडीएफ यानी जो आपने पढ़ा उसके बोर्ड पीडीएफ और उसी दिन का एक्सरसाइज। अगर हमने किसी दिन मान लीजिए अभाज्य गुणनखंड वाला पॉइंट पढ़ाया है नंबर सिस्टम में, तो अभाज्य गुणनखंड की उसकी पीडीएफ के साथ अभाज्य गुणनखंड पे बने जितने भी प्रश्न बनते शानदार, उन शानदार प्रश्नों की प्रैक्टिस शीट आपको उपलब्ध होगी। और वो किस प्रकार से रहेगा कि देखिए आपका जो भी वीडियो क्लास होगी उसके नीचे तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। लैपटॉप में ऐसा दिखाई देगा, मोबाइल में होगा तो वो लंबाई में आपको क्षितिज रूप में दिखाई देगा। वॉच यानी वीडियो आप देख पाएंगे, वीडियो के साथ में दो पीडीएफ लगी होगी। पहली पीडीएफ वो होगी जो बोर्ड वाली पीडीएफ होगी जिसमें हमने वर्क किया था, समझाया था, ताकि नोट्स में कोई काम आ जाए। और उसके बाद में ये पीडीएफ होगी जिसकी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। अब प्रैक्टिस कैसे करेंगे? आपको लगता है कि जी मोबाइल में मेरे लिए पीडीएफ पढ़ना आसान नहीं रहता, थोड़ी समस्या आती है, उसके लिए भी समाधान है। जैसे ही आप पीडीएफ ओपन करते हैं, भले फर्स्ट करें या सेकंड करें, दोनों ही पीडीएफ को आप यहाँ पर ऐसे तीन लाइनें दिखाई देगी, उन तीन लाइनों को आप टच करते हैं तो ऐसे ऑप्शन निकल के आएंगे। अगर आपने डाउनलोड का ऑप्शन यूज किया तो वो पीडीएफ आपके एप्लीकेशन में ही जाएगा, आप उसका प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते। लेकिन यदि आपने उसका एक्सपोर्ट ऑप्शन यूज किया तो इससे क्या होगा, वो पीडीएफ है वो आपके मोबाइल गैलरी में जाएगी, वो पीडीएफ आपके मोबाइल गैलरी में जाएगी, यानी आपके फाइल मैनेजर में चली जाएगी। फाइल मैनेजर से वहां से आप उसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। आप अपने आराम से जो जो मैटर आपको चाहिए, आपको प्रतिदिन की क्लास के साथ चाहिए तो प्रतिदिन निकालिए। जैसे ही अपना टॉपिक पूरा होगा, पूरा टॉपिक वाइज भी प्रयास करेंगे कि वो पीडीएफ एक साथ भी आपको उपलब्ध हो। तो ये अपने पास में इस प्रकार से। अब उसके बाद में हम जो जो टॉपिक पढ़ेंगे उनके प्रीवियस ईयर क्लासेस यूट्यूब पर मैं दोबारा शुरू करूंगा। यूट्यूब पर और एप्लीकेशन में फर्क क्या रहेगा प्रीवियस ईयर क्लासेस का, वो बता देता हूँ। यूट्यूब पर हम केवल प्रीवियस ईयर के क्लास एक शेड्यूल के साथ पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद में वो क्लासेस आपके यूट्यूब पर बनी है। लेकिन अब वही क्लासेस जैसे ही टॉपिक खत्म हो जाता है, मान लीजिए हम प्रतिशत टॉपिक को दोबारा करना शुरू करते हैं, तो प्रतिशत टॉपिक के पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरे होने के बाद में वो क्लासेस आपके पेड कोर्स के अंदर फोल्डर में व्यवस्थित तरीके से एक क्रम के साथ बनी होगी, यानी यूट्यूब पर तो ढूंढना पड़ता है, एप्लीकेशन में ढूंढना नहीं पड़ेगा। दूसरा क्या रहेगा कि पेड कोर्स के अंदर आपको उस वर्ड की जो पीडीएफ है, पीवाईक्यू की जो पीडीएफ है, वो भी आपको उपलब्ध रहेगी, हल किए हुए भी और हल किए हुए ना हुई तब भी, दोनों क्रम में इसी प्रकार से वो पीडीएफ रहेगी। अगर हम किसी दिन पंद्रह क्वेश्चन करवाए तो पंद्रह क्वेश्चनों की पीडीएफ आपको उपलब्ध मिलेगी और पंद्रह प्रश्नों को जो बोर्ड पैनल पे हल किया था उनकी पीडीएफ भी आपको उपलब्ध हो जाएगी। ये पेड कोर्स में उपलब्ध होता है, यूट्यूब पर सिर्फ और सिर्फ लेक्चर उपलब्ध होता है, इतना सा फर्क रहता है। लेकिन करवाऊंगा मैं यूट्यूब पर भी और वो क्लासेस आपको एप्लीकेशन में भी उपलब्ध होगी। उसके बाद में आपके जो भी डाउट क्लासेस हैं, एक्स्ट्रा डाउट क्लासेस पे अपने बात करेंगे। पेपर से जस्ट महीने पहले, पंद्रह दिन पहले या बीस दिन पहले, जब भी अपने पास में अपने को लगता है कि हमने हमारा सिलेबस कंप्लीट कर दिया, उसके बाद में क्रैश कोर्स, रिवीजन कोर्स मैं आपका फिर से शुरू करूंगा। शानदार तरीके से एक दिन एक टॉपिक का जो अपना चैलेंज चलता रहता है, उसके माध्यम से गिनती के समय में हम हमारे गिनती के घंटों में कहूंगा मैं, हम हमारा सिलेबस रिवाइज कर लेंगे। बाकायदा लाइव के रूप में मैं आपको करवाऊंगा। उसके बाद में आपकी अभी जल्द ही मैं आपका टेस्ट सीरीज अनाउंस कर दूंगा।
अपने पेड कोर्स के अंदर जो 16 अगस्त से शुरू करें उसका एक एक टॉपिक हो जाए, एक टॉपिक हो जाए मैथ का, उस टॉपिक के होने के तुरंत बाद आपकी टेस्ट सीरीज अनाउंस करेंगे और जैसे जैसे आपके टॉपिक चलते चलेंगे आपकी टेस्ट सीरीज भी आपके पास चलती चलेगी। तो ये इस प्रकार से हम अपना एग्जाम पैटर्न तक लेके चलेंगे। आपको पूरा कंप्लीट कोर्स करवाया जाएगा, रिवीजन के रूप में आपके क्रैश कोर्स क्लास फिर से ली जाएगी, आपके डाउट के लिए अतिरिक्त क्लासेस लेने का पूरा प्रयास करूंगा। टेस्ट सीरीज आपके लगातार आपके शुरू होने के बाद में आपके एग्जाम तक चलेगी ही चलेगी बिना ब्रेक के। एक टेस्ट सीरीज खत्म होगी दूसरी चलेगी। टेस्ट सीरीज हम टॉपिक वाइज रखेंगे, टॉपिक वाइज भी रहेगी और मॉक टेस्ट के रूप में भी आपके पास में, यानी एक बंडल के रूप में टॉपिक होंगे, उनको भी अपने को तैयार करना है ताकि आपके ये पता चले कि एक साथ बहुत सारे टॉपिक आ जाए तो आप कैसा कर सकते हैं। अब आता है फीस की, तो फीस तो जो भी है वो तो आप एप्लीकेशन पे देखिएगा, पैसों की बातें मैं नहीं करता, लेकिन मैं बहुत सारे विद्यार्थी जो पहले से ऑलरेडी जुड़े हुए हैं किसी न किसी कोर्स में, समय के साथ हमारा मनोस्थिति बदलती है, समय के साथ हमारा प्लान बदल जाता है। उस प्लान के अंदर अगर अपने, अगर मान लीजिए किसी एक कोर्स से दूसरे में आना है तो मैंने कुछ व्यवस्थाएं बना के रखी है। जिन विद्यार्थियों, देखो रीट का विद्यार्थी, एक चीज़ बोलना चाहूँगा, जो भी रीट का विद्यार्थी जो मतलब बीएड और बीएसटीसी धारी हैं वो 2022 में गलती की थी, वो अब नहीं करेंगे। सीईटी का पेपर पहले होने जा रहा है और सीईटी का सिलेबस जो है बहुत कुछ आपके सिलेबस के साथ मैच करता है, मतलब सीईटी का पढ़ा सिलेबस आपके लिए फिजूल नहीं है, वो आपके रीट एग्जाम में काम आ ही रहेगा और आएगा ही आएगा। और अभी तक आपने पास में एक बार जल्दी, क्योंकि बीच में समय तो मिलेगा सीईटी और रीट के एग्जाम होने के बीच में, अगर सीईटी एग्जाम को आपने लापरवाही में लिया या आपने उसको फेस ही नहीं किया या फॉर्म ही नहीं भरा, तो एक समय ऐसा आएगा कि टीचर ग्रेड की भर्ती निकल चुकी होगी, किसी लापरवाही के वजह से अगर हमारा वहां से चयन नहीं हो पाता तो हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं रहेगा, क्योंकि टीचर ग्रेड की इस भर्ती के अलावा जो भी भर्तियां आएगी नॉन टीचिंग भर्तियां, वो सभी सीईटी बेस हैं। इसलिए मैंने आपकी सुविधा के लिए क्या कर रखा है कि आप रीट के कोर्स में आते हैं फिर भी आपको सीईटी प्लस टू और ग्रेजुएशन जो कोर्स है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध करवाया जाएगा क्रैश कोर्स के माध्यम से। यानी अगर मैं इसकी बात करूं तो ये 60 घंटे के अंदर आपकी 60 घंटे की क्लासेस है जिसमें पूरा सिलेबस करवा रखा है गणित का, उसे कर सकते हैं। ये अपने पास में पैंतीस से तीस से पैंतीस घंटे की क्लासेस हैं, ये भी आपके पास में पूरी। तो ये क्लासेस आपको अलग से सीईटी के लिए गणित पढ़ने के लिए कहीं नहीं जाना, आपको मैं यहीं उपलब्ध करवा दूंगा, आपके रीट कोर्स के अंदर ही ये क्लासेस उपलब्ध होगी। तो आप साथ साथ में सीईटी का जो आपका टारगेट है वो भी कवर हो जाएगा, रीट तो आपका चल ही रहा है, रीट के साथ साथ सीईटी भी चल जाएगा। ये थोड़ा सा जरूर ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद में अगर कोई पहले से सीईटी के अंदर जुड़ा हुआ विद्यार्थी है और उसका ये लगता है कि मेरा बीएड है और आप जब ये कोर्स मुझे यहाँ उपलब्ध करवा ही रहे हो तो मैं मेरी रीट की तैयारी भी शुरू कर दूं, तो रीट की तैयारी शुरू करना चाहते हैं तो उनके लिए देखो यहाँ से अपने कोर्स से रीट में अगर आते हैं तो आपको 60% डिस्काउंट हो जाएगा और जो भी कोर्स प्राइस है उसका 40% पेमेंट करना है और आप अपने सीईटी से किस कोर्स में आ जाएंगे, रीट वाले कोर्स में आ जाएंगे।
अगर CET प्लस टू के अंदर है तो उनको केवल फिफ्टी परसेंट करना है अपने को। और जो एलडीसी के कोर्स में जो अभी ख़त्म हो चुका है, अपने ख़त्म मतलब एग्ज़ाम हो चुका है, लेकिन कोर्स अभी भी उनके पास में। अगर आपको लगता है कि जी अब मैं एलडीसी हो गया, अब बहुत शानदार हुआ है, अब मुझे रीट के अंदर आना है, CET का तो हो ही चुका है, वही सिलेबस है अपने पास में, तो रीट के अंदर आना है तो आपको फोर्टी परसेंट डिस्काउंट दिया जाएगा, आपको सिक्सटी परसेंट पेमेंट करना होगा, ठीक है। उसके बाद में आगे आते हैं, CET ग्रेजुएशन के अंदर जो फोर्टी परसेंट है उनको भी सिक्सटी परसेंट पेमेंट करना होगा अपने को। जूनियर अकाउंटेंट के विद्यार्थी जो कि थोड़ा सा काफ़ी समय से हो सकता है साइलेंट हो गए होंगे, हो सकता है वो एलडीसी या किसी और एग्जाम पे लगे थे, लेकिन अब अगर उनका मन बना है, कॉन्फिडेंस वापस पहुंचा है उनके पास में, क्योंकि बहुत बड़ा झटका लगा है जूनियर अकाउंटेंट के रिजल्ट को देखते हुए, काफ़ी विद्यार्थियों की उम्मीद से ज़्यादा का जो एक कट ऑफ है वो परेशान कर रहा है उनको, तो हो सकता है कि आप मेंटली अभी स्वस्थ हो चुके हैं और आप आगे की तैयारी के लिए तैयार करना चाहते हैं, तो आप अगर रीट के इस कोर्स में आते हैं तो थर्टी परसेंट आपको डिस्काउंट दिया जाता है, आप सेवेंटी परसेंट आप पेमेंट उसका करके अपने इस कोर्स में जुड़ सकते हैं। कोर्स की क्लासेस है वो अपने पास में, जैसे मैंने बता दिया कि चार कोर्स है, आप अपनी सुविधा से किसी को ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव अभी टॉपिक क्लासेस शुरू हो जाएगी, थोड़े समय के बाद में टेस्ट सीरीज शुरू कर देंगे, फिर थोड़े समय बाद में टीचिंग मेथड की क्लासेस भी अलग से चलना शुरू हो जाएगी अपने पास में। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप Aimers Academy का एप्लीकेशन इंस्टॉल करें। प्ले स्टोर पर Aimers Academy सर्च करेंगे तो आपके सामने अपनी एप्लीकेशन आएगी, उसको इंस्टॉल कीजिए और अपना संबंधित कोर्स ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल दो बने हुए हैं, कारण क्या है कि ये मेन चैनल है Aimers Academy Maths के नाम से। आप अगर डिस्कशन ग्रुप, इसके साथ साथ इसका डिस्कशन ग्रुप यानी अपने डाउट प्रश्नों को भी अगर एक दूसरे साथियों के साथ शेयर करना चाहते हैं या पढ़ते समय अगर आपका कोई प्रश्न डाउट के रूप में आ जाता है तो आप अपने इस डाउट डिस्कशन ग्रुप के अंदर आके अपना डाउट पूछ सकते हैं। आपके बहुत सारे साथी गणित बहुत शानदार जानते हैं, वो बहुत एक्टिव हैं, नहीं तो मैं आपके डाउट प्रश्नों को हल करता रहता हूँ। तो ये आप जरूर ज्वाइन करें। इस पे आपने क्लास शेड्यूल के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी, पूरा अपडेट आपको मिलता रहेगा, क्योंकि एक माध्यम हमारा टेलीग्राम चैनल ही है जिसमें मैं आप तक सारी बातें, मेरी प्रतिदिन की बात उसी समय आप तक पहुंचा सकता हूं, है ना। और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और आज ही अपना कोर्स ज्वाइन करें। अगर इसके अलावा भी आपको किसी प्रकार की क्वेरी बनी रह जाती है और आपको जाना चाहते हैं तो आप मेरा नंबर यूज़ कर सकते हैं, nine six four nine one triple five seven five. कोशिश करें कि इस नंबर के व्हाट्सअप का आप यूज़ करें। अगर फिर भी आपको लगता है कि नहीं जी व्हाट्सअप पे नहीं, मुझे कॉल पे बात करना ज़रूरी है, तो आप कॉल कर सकते हैं, है ना। अगर कॉल रिसीव भी नहीं हुआ क्लास के दौरान में तो भी मैं आपको कॉल बैक करके वापस अपने से बातचीत जरूर होगी। लेकिन प्राथमिकता रखो कि अगर आपके कोई ऐसी क्वेरी है जो व्हाट्सअप के माध्यम से हो सकती है तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर यूज़ कीजिए। और इसके साथ इतने बोलना चाहूँगा, दो बातों का बड़े विशेष तौर से ध्यान रखें कि रीट विद्यार्थी अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए। दूसरा, CET एग्जाम को फेस करना है, क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। आगामी बहुत बड़ी भर्तियां आने वाली है और बड़ी भर्तियों में भी आपको अपने आप को आजमाना है, उनको भी साथ लेके चलना है। तो आज इतना ही, मिलते हैं अपने क्लास जो 16 तारीख से शुरू करेंगे। टाइम शेड्यूल मैं टेलीग्राम पर जल्दी शेयर कर दूंगा, उसी के अकॉर्डिंग अपनी क्लासेस शुरू होगी। धन्यवाद।